तो हेला एवरिवन जैसे कि आपको पता है होई ओवर्स ने हाली में अपकमिंग कैरेक्टर जैलोलीन का डिप मार्केटिंग कर दिया है जिससे ये कन्फर्म हो गया है कि जैलोलीन 5.1 अपडेट पे रिलीस हो सकती है और कल ही जैलोलीन का बीटा टेस्ट किड़ में रिवेल हो सकती है इस वीडियो में मैं एक्स्प्लेइन करूंगा जैलोलीन की अर्ली किट वीडियो को एंड तक के देखना और लास्ट में कमेंड करके जरूर बताना कि क्या वाकई में आपको भी लगता है इस किट को देखने के बाद के ये जैलोलीन काजवा से बेटर हो सकती है लेवल 90 और लेवल 90 तक एसेंट करने पर आपको तोटल 36% का डिफेंस बोनस मिल सकता है जैलोनीन का नॉर्मल और प्लंजिंग अटेक लगबग एक जैसा ही है लेकिन उसके चार्ज अटेक एक फिक्स अमॉंट में स्टैमिना कंजूम करता है और आगे की और किक करता है जो क्योंकि वो इस दिवाइस का यूज करके एनिमी इसको किक भी मार सकती है तो ये बात ध्यान दखना अब मैं अगर इसके में चीज एलिमेंटर स्किल की बात करूँ तो जैलोनीन हाई स्पीड कॉमबेक ब्लेडिंग गियर पर स्विच करती है और अपने डिफेंस के आधार पर नाइट सोल अलाइन जियो डैमेज डील करने से पहले एक सर्टन डिस्टेंस तक आगे बढ़ती है इस सिमिलर टू अगर मैं कहूं तो यलन की अगर आपने स्किल देखी होगी तो यलन जैसी स्किल यूज करती है और हाइडरो डैमेज यूज करती है वैसा ये नाइट स पर अगर मोड में चले जाएगी और सबसे इंपॉर्टेंट बाद जैलोलीन के पास जो है तीन सेंपलर है जो उसके दूसरे पार्टी मेंबर्स के अलेमेंटल टाइप के आदार पर अलग-अलग साउंड्रेप्स जनरेट कर सकती है ऐसा आप समझ सकते हो कि तीन सेंपलर व भी कम कर सकती है हर एक सेंपलर के अंदर इनिशली रिकॉर्डेट सेंपल सोर्ट जीओ जरूर होगा और इच पार्टी मेंबर्स जो पाइरो हाइड्रो क्रायो या फिर इलक्ट्रो है उसके लिए एक जीओ सेंपलर चेंज हो जाएगा करस्पॉंडिंग एलेमेंट पर अब कर सकती है जब उसके नाइट सोल पॉइल मैक्सिमम हो जाते है तो वो अपने सभी नाइट सोल पॉइंट को कंज्यूम कर लेगी और तीन सोर्स ऑफ सेंपल को एक्टिवेट कर देगी जो कि इसके हाथ में सरी 50% के लिए ही रहेगा जब सोर्स सेंपल एक्टिवेट होते है तो आज-पास के अपनेट के करस्पॉन्दिंग अलिमेंटर रेजिस्टन्स कम होगा एक ही अलिमेंटर टाइप के सोट सेंपल स्टेक्स एपेक्ट नहीं कर सकते है और जैलोलीन इस एफेक्ट को और फिल्ड भी रहकर ट्रिगर कर सकती है इन सिंपल में मैं मैं कहू तो ये skill में 3 sampler generate करेगी जिसमें से एक जियो और बाकी party members के हिसाब से change होंगे और maximum night soul points होते ही corresponding element resistance को ये decrease कर देगी अब इसके elemental burst की बात करते है elemental burst ये फ्लोगिस्टन stereo mixture को full power से activate करती है और night soul aligned AOE geo damage deal करती है जो की based होगा इसके defense पर और additionally वो कुछ effects भी trigger करेगी जो की based होगा उसके different source samplers पर फ़र्ष्ट अगर उसके पास कम से कम 2 source sample है जो elemental conversation से गुजड चुके है तो zealulin एक ambient rhythm बजाएगी और nearby active character को intervally heal करेगी जो की based होगा उसके defense पर और दूसरा अगर उसके पास 2 से कम source sample है जो की elemental conversation से घुजड चुके है तो zealulin एक अर्दन rhythm start कर देगी जिससे additionally 2 beats बजाएगी और यह beats deal करेंगे night soul alignment AOE geodamage जो की based होगा इसके defense पर अगर मैं simple way में कहूं तो आपको zealulin को कहना है डीजे वाली baby मेरा गाना बजा दो और और baby जो है वो source sample के हिसाब से गाना बजाएगी मिंस दो से ज्यादा source है तो वो heal करेगी और कम है तो वो damage deal करेंगी based on her defense simple बस इतना ही है अब बात करतें इसके passive talent के इसका first passive कहता है जब यह night soul blessing states में होती है तो zealulin के normal and plunging attack को कुछ buff gain होता है जो की based होता है उसके current source sample के types पर जैसे उसके पास अगर दो source of sample है जो की elemental conversion से गुजर चुके है तो वो 35 night soul points regenerate करेगी opponent को hit करते ही और जो की trigger करेगा every 0.1 second पे और दूसरा अगर उसके पास दो से कम source sample है जो elemental conversion से गुजरे है तो यह damage deal increase करती है 30% से means इस passive में night soul points regenerate होते है दो source sample होने पर और दो से कम होने पर यह damage increase करती है 30% से बहुत ही easy है और इसके second passive में night soul blessing state में जब zealulin night soul points maximum reach हो जाता है वो अपने night soul burst के equal effect trigger करेगी यह effect हर 14 second में एक बार trigger किया जा सकता है और जब nearby party member night soul boost को trigger करते है तो zealulin का defense 20% से increase हो जाती है 15% से और इसके अगर third passive कहता है जलulin का night soul points खतम हो जाने के बाद जलulin अपने night soul blessing को बनाए रखने के लिए फ्लोगिस्टन को consume करने लगेगी नेटलन के अंदर लोगिस्टन मेकेनिक्स वाले एरिया में रहते हुए वह night soul transmission का use कर सकती है जब active character sprinting climbing और talents के अंदर होने वाले moments mode में हो या फिर हवा में होने से कुछ effect trigger होगे जब आप जलन इन्स पे switch करोगे फर्स्ट वह night soul blessing states में enter होगी और gain करेगी 20 night soul points जिसका 4 seconds का time limit होगा उसके बाद night soul points तुरन खतम हो जाएगा और इस time limit के अंदर अगर आप skill का use करते हो तो night soul point का time limit और extend हो जाएगा 9 seconds से और night soul transmission trigger होगा once every 10 seconds by its own teams और दूसरा नेटलन में अगर जलनी night soul blessing states में climb करती है तो वो stamina consume नहीं करेगी अब बात करते हैं हम इसके constellation की देखो मैं सारे constellation नहीं बताने वाला हूँ सिर्फ दो major constellation ही बताऊंगा बाकि हम f2p's है इतना rare है constellation constellation निकालना जिसके हमें जहुरत नहीं पड़ती है बट यह दो constellation काफी बढ़िया है और काफी जरूरी है आपको जानना इसका constellation जिसमें से पहला इसका night soul blessing states में जिलनी जो night soul points और फ्लोगिस्टॉन तो interruption resistance भी increase करेंगे और इसका second constellation तो काफी जादा ब्रोकन है जब जेलोलीन का source sample active होते है और nearby active party members को active source के corresponding effect gain होंगे जो उसके elemental type से mail खाता हो यान कि match करता हो लाइक अगर जियो character है तो उसका crit rate increase होगा 30% से pyro character का attack increase होगा 40% से hydro character का hp increase होगा 40% से cryo character का crit damage increase होगा 15% से और electro character restore करेंगे 20 energy and elemental burst का cooldown जो है वो decrease होगा 5 seconds से तो अब इसके second consolation को देख कर तो बहुत broken लग रहा है बट फिर भी ये एक early beta kit है so it might be change in their states percentage तो percentage में कुछ changes हो सकते हैं बट इतना पता है कि ये buff तो जरूर करेगी अपने second passive में और गाइस आपका क्या कहना है जेलोलीन के kit के बारे में नीचे comment करके जरूर बताना है और ऐस से ही guide and news देखने के लिए channel को subscribe